एक संब्रिद लोकतंत्र के लिए राजनितिक इस्थिर्ता अत्यम्त महत्तुकून है ऐसे ही लोकतंत्रिक विवस्था में सरकारों की स्थिर्ता के साथ साथ विकास के लिए भी एक गतिमान सरकार चाहिए और इस दिश से वन नेशन वन इलेक्षन यहाँ एक अभिनंदनी प्रियास है हमें प्रसंता है जान करके कि वन नेशन वन इलेक्षन के लिए जो कमेटी वनी है इसके अध्यक्स पूर राश्टपती मानेश्री रामनात कोविंद जी को के अध्यक्सता में वनी है इस अभिनो पहल के लिए मैं उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी आबादी के राज्य उत्तर प्रदेश की जनता की ओर से आध्यने प्रदानमंत्री जी का हिर्दे से आभार वेक्त करता हूं वन निशन वन इलेक्षन ही आज की आउशकता है और इसलिए भी महत्तुपूर है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य की दिस्से भी देखता हूं बार बार एलेक्षन विकास के कार्यों में बाधा पैदा करती है क्योंकि एलेक्षन की एक प्रक्रिया को कम से कम डेड़ महने का समय लगता है और डेड़ महने का एक कार्यकाल विकास की सभी प्रक्रिया को या नए नीतिकत निर्णे लेने में विकास की प्रक्रिया को तेजी से आगे वढ़ाने में कहीं ने कहीं पाधक हो जाती है इसके लिए आउस्यक है कि लोकसभा, विधानसभा और अन्य सभी प्रकार के इलेक्षन को एक साथ हम आयुजित करें ये एक बहतरीन पहल हुई है ये नकेवल विकास के लिए बड़कि लोकतंत्र के संब्रिदी और लोकतंत्र की इस्थिरता के लिए जो प्रतेक नागरी के जियोंने में खुसाले लाएगा उसके लिए यहाँ एक अविनंदनी ये पहल है मैं इसको स्वागत करता हूँ झाल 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 झाल